Hello friends, welcome to A to Z knowledge classes. आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 9 का Physics का तीसरा चैप्टर बल ttha gati k niyam का अति लघु उत्तरीय प्रश्न। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए पहला नंबर प्रश्न है, निम्नांकित में किसका जड़त्व अधिक है? ए में दिया हुआ है एक रबर की गेंद एवं उसी आकार का पत्थर, बी में दिया हुआ है एक साइकिल और एक रेलगाड़ी, और सी में दिया हुआ है पाँच रुपये का एक सिक्का एवं एक रुपये का एक सिक्का। तो इसका उत्तर लिखना है, जिस वस्तु का द्रव्यमान अधिक होता है उसका जड़त्व भी अधिक होता है। अतः ए का आंसर हो जाएगा पत्थर, बी का रेलगाड़ी तथा सी का हो जाएगा पाँच रुपये का सिक्का का जड़त्व अधिक है। चलिए दूसरा नंबर प्रश्न है, न्यूटन के गति के कौन सा नियम जड़त्व का नियम कहा जाता है? तो इसका उत्तर लिखना है प्रथम नियम। चलिए तीसरा नंबर प्रश्न है, गति का कौन सा नियम बल की परिभाषा देता है? तो इसका उत्तर लिखना है प्रथम नियम। चलिए चार नंबर प्रश्न है, किसी पिंड का त्वरण कब शून्य होता है? तो इसका उत्तर लिखना है जब बाहरी असंतुलित त्वरण भी शून्य होता है। चलिए पाँच नंबर प्रश्न है, किसी वस्तु के द्रव्यमान और वेग के सम्मिलित प्रभाव को किस भौतिक राशि से व्यक्त करते हैं? तो इसका उत्तर लिखना है संवेग। चलिए छह नंबर प्रश्न है, संवेग में परिवर्तन की दर किस राशि को सूचित करती है? तो इसका उत्तर लिखना है बल। चलिए सात नंबर प्रश्न है, एक पिंड पर लगे बल और उसमें उत्पन्न त्वरण में क्या संबंध है? तो इसका उत्तर लिखना है एफ बराबर एम ए। चलिए आठ नंबर प्रश्न है, बल एक अदिश राशि है या सदिश राशि? तो इसका उत्तर लिखना है सदिश राशि। चलिए नौ नंबर प्रश्न है, संवेग का एसआई मात्रक क्या है? तो इसका उत्तर लिखना है केजी मीटर पर सेकंड। चलिए दस नंबर प्रश्न है, असंतुलित बल किसी वस्तु पर कैसा त्वरण उत्पन्न करता है? शून्य या अशून्य? तो इसका उत्तर लिखना है अशून्य। चलिए ग्यारह नंबर प्रश्न है, न्यूटन के तृतीय गति के नियम को लिखें। तो इसका उत्तर लिखना है न्यूटन के तृतीय गति नियम के अनुसार प्रत्येक क्रिया के बराबर एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है। चलिए बारह नंबर प्रश्न है, क्या क्रिया एवं प्रतिक्रिया एक ही पिंड पर या भिन्न पिंडों पर कार्य करते हैं? तो इसका उत्तर लिखना है भिन्न भिन्न पिंडों पर कार्य करते हैं। चलिए तेरह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित तथ्यों की व्याख्या किस प्रकार के जड़त्व से होती है? देखिए क में दिया है कूदने से पहले मनुष्य दौड़ता है, तो इसका उत्तर लिखना है गति जड़त्व से। चलिए ख है, साइकिल सवार द्वारा पैडल चलाना बंद करने के बाद भी साइकिल कुछ दूर तक गति करती है, तो इसका उत्तर लिखना है गति जड़त्व। चलिए ग है, यात्री पीछे की ओर झुक जाता है जब रेलगाड़ी एकाएक चल पड़ती है, तो इसका उत्तर लिखना है विराम जड़त्व। चलिए चौदह नंबर प्रश्न है, एक पिंड का त्वरण अपने गमन के दौरान पाँच गुना हो जाता है, क्या उस पर लगा हुआ बल भी बदल जाता है? यदि हाँ तो कितने से बदलता है? तो इसका उत्तर लिखना है पाँच गुना से बदलता है। चलिए पंद्रह नंबर प्रश्न है, जीरो दशमलव दो के जी द्रव्यमान का एक पिंड स्थिर मेज पर रखा है, उसका संवेग क्या है? चलिए तो इसका आंसर हो जाएगा जीरो के जी मीटर पर सेकेंड। चलिए सोलह नंबर प्रश्न है, कोई ट्रक दस किलोमीटर पर घंटा के वेग से चल रहा है और उतने ही वेग से एक छोटा कंकड़ भी चल रहा है, इनमें किसका संवेग अधिक है? तो इसका उत्तर लिखना है ट्रक का संवेग अधिक होगा। चलिए सत्रह नंबर प्रश्न है, गति के उस नियम का नाम लिखें जो निम्नलिखित में लागू होता है। देखिए क में पानी में तैरना न्यूटन के तृतीय गति नियम, उसका ख है मेज पर पड़ी पुस्तक का वहीं पर रहना, तो इसका उत्तर हो जाएगा न्यूटन के प्रथम गति नियम। ग है कि गोली को छोड़ना, तो इसका उत्तर हो जाएगा न्यूटन का तृतीय गति नियम। चलिए अठारह नंबर प्रश्न है, घर्षण बल की दिशा क्या होती है? तो इसका उत्तर लिखना है घर्षण बल लगने वाले बल की विपरीत दिशा में लगता है। चलिए उन्नीस नंबर प्रश्न है, जीरो दशमलव एक के जी का एक पिंड चिकनी एवं समतल सतह पर चार मीटर पर सेकंड के एक समान वेग से चल रहा है, उस पर लगा हुआ बल कितना है? तो इसका उत्तर लिखना है चूंकि त्वरण शून्य है अतः बल शून्य है। चलिए बीस नंबर प्रश्न है, दो न्यूटन का एक बल दो के जी द्रव्यमान के एक पिंड पर कार्य करता है तो उसका त्वरण क्या है? तो यहाँ से देखिए इस तरह से बना करके इसका आंसर हो जाएगा एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। चलिए इक्कीस नंबर प्रश्न है, किसी वस्तु पर 25 न्यूटन का बल लगाने से उसमें 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न होता है, वस्तु का द्रव्यमान कितना है? तो इसका उत्तर हो जाएगा पाँच के जी। तो आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और class 9 का फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का अति लघु, लघु और दीर्घ का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।